हे गाइस, आज की वीडियो में हम कवर करेंगे एक ऑस्ट्रेलियन नॉवल जिसका नाम है remembering_babylon, जिसे लिखा है David Malouf ने। तो ये जो नॉवल है ये पब्लिश हुई थी 1993 में और उसी साल ये लिखी भी गई थी सिडनी ऑस्ट्रेलिया में। अब इसका जो लिटरेरी पीरियड है वो कंटेम्प्रेरी है, मतलब कि पोस्ट कॉलोनियल टाइम है, जब कॉलोनाइजर्स चले गए थे तब का टाइम है। इसका जॉनरा है हिस्टोरिकल फिक्शन और इसकी सेटिंग रखी गई है क्वींसलैंड जो ऑस्ट्रेलिया में ही है। और टाइम रखा गया है सेटिंग का मिड नाइनटीन सेंचुरी, मतलब कि एटीन फोर्टीज़ के नियर बाय का टाइम रखा गया है। और इसका point of view third person है। इससे पहले हमने एक वीडियो बनाई है जिसमें हमने इसके की फैक्ट, टाइटल और कैरेक्टर के बारे में, थीम्स के बारे में डिस्कस किया है। इस वीडियो में हम इसकी समरी को डिस्कस करेंगे। तो जो David Malouf हैं उन्होंने बहुत सारे ग्रेट वर्क्स लिखे हैं और although he is a white person but he talks about black people, that is why this is very important novel. So बहुत सारे ऐसे राइटर्स हैं जिन्होंने ब्लैक के पॉइंट ऑफ व्यू से लिखा है, जैसे कि चिनुआ अचेबे हैं, उन्होंने ब्लैक के पॉइंट ऑफ व्यू से लिखा है क्योंकि वो एक नाइजीरियन थे। But why he talks about blacks, ये इंपॉर्टेंट रखता है, ये इंपॉर्टेंस रखता है इस चीज़ में, क्योंकि ये वाइट थे और उन्होंने, इन्होंने वाइट को ही क्रिटिसाइज़ किया है, उन्हीं के ऊपर आयरनी दिखाई गई है। इसके मेन मेन कैरेक्टर्स हैं, हम उनको जान लेते हैं ताकि जब हम समरी को करें तो उसमें प्रॉब्लम ना हो। तो फर्स्ट ऑफ ऑल जो मेन कैरेक्टर है और जो प्रोटोगोनिस्ट है वो है जैमी। उसका पूरा नाम है जैमी फेयरले। वो प्रोटोगोनिस्ट है स्टोरी का और उसने अपने स्टार्टिंग के जो ट्वेल्व ईयर्स थे उसकी लाइफ में वो उसने इंग्लैंड में बिताए हैं अपने एक फादर के साथ जो बहुत ज़्यादा अब्यूसिव हैं और उनका नाम है विलेट। वो एक ड्रंकन पर्सन है, रेट कैचर हैं जो चूहों को पकड़ते हैं और वो जैमी को एज अ स्लेव ट्रीट किया करते थे। नेक्स्ट कैरेक्टर है वो है जॉक मैकल्वो। जो जॉक मैकल्वो है वो यहाँ पर आए हुए हैं ऑस्ट्रेलिया में, वो एक वाइट सेटलर्स हैं, वो स्कॉटलैंड से आए हैं और उसकी जो फैमिली है उसमें उनकी वाइफ है जिसका नाम है एलन मैकल्वो। उनकी जो डॉटर्स हैं उनका नाम है, जो बड़ी वाली है जो ओल्डेस्ट है उसका नाम है जेन, जो एज अ गर्ल फील करती है कि जो उसका जेंडर है वो उसके सप्रेशन का रीज़न है। और जो यंगर डॉटर है उसका नाम है मैग मैकल्वो। अब जो एलन है जो उनकी वाइफ है उनका एक नेफ्यू है जिसका नाम है लैकन बेटी, वो भी स्कॉटलैंड से ऑस्ट्रेलिया आया है और उन्हीं की फैमिली में एज अ देयर चाइल्ड यहीं पर रहता है, बहुत सालों से यहीं पर रह रहा है। अब नेक्स्ट कैरेक्टर है मिस्टर फ्रेंजर। मिस्टर फ्रेंजर जो है वो जो सेटलमेंट एरिया है जो अंग्रेज आकर वहाँ पर बस गए हैं वो सेटलमेंट का मिनिस्टर है और इसका रोल एज अ बॉटनिस्ट यहाँ पे दिखाया गया है। बॉटनिस्ट मतलब कि जो प्लांट और ट्रीज़ पर स्टडी करते हैं वो। और ये इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि ये इस नॉवल में जो जैमी है जो प्रोटोगोनिस्ट है उसका इंटरव्यू लेते हैं। नेक्स्ट कैरेक्टर है मिसेज हटचिन जो कि ओल्ड वुमेन है जो कि यहाँ पर एक बड़े से घर में रहती हैं और उनके साथ ही एक लड़की रहती है जिसका नाम है लियोना, जो कि इनकी बायोलॉजिकल रिलेशन में नहीं है बट फिर भी जो लियोना है वो इनको माँ बोलकर, माँ बोलकर रिप्रेजेंट करती है। और नेक्स्ट इंपॉर्टेंट कैरेक्टर है सर जॉर्ज जो कि गवर्नर है क्वींसलैंड की, जहाँ पे सेटिंग रखी गई है। तो स्टार्ट करते हैं समरी को। नॉवल है वो स्टार्ट होती है क्वींसलैंड में और टाइम पीरियड है मिड नाइनटीन सेंचुरी मतलब कि एटीन फोर्टीज़ के नियर बाय का। और जो कॉमनवेल्थ सेटलर्स हैं जो वाइट पीपल हैं उनके तीन बच्चे हैं, थ्री चिल्ड्रन हैं, वो वहाँ पर खेल रहे हैं, कोई खाली एरिया है वहाँ पर खेल रहे हैं और सडनली एक स्ट्रेंज मैन अपीयर होता है।
अब जो स्ट्रेंज मैन है वो जैमी है, तो इसलिए कंफ्यूज नहीं होना, यहाँ पे स्टार्टिंग में स्ट्रेंज मैन यूज़ कर रखा है। तो जो स्ट्रेंज मैन मैन है, जो जैमी है, वो फेंस जो होती है, जो बांड बनाई गई होती हैं एरिया को कवर करने के लिए, वो फेंसिंग पे अपने आप को बैलेंस करके बैठा हुआ है। अब जो यहाँ पर तीन बच्चे खेल रहे थे उनमें से एक लड़के का नाम है लेकिन, लेकिन बेटी, वो एक यंग बॉय है। यहाँ पर बताया गया है जो स्ट्रेंज मैन अपीयर हुआ है वो जब लेकिन उसे देखता है तो उसके जो डार्क कलर की स्किन है उसकी वजह से वो उसे समझ लेता है कि वो एक अबॉरिजिनल ट्राइब्समैन में से ही कोई है। अब यहाँ पर जानने की चीज़ यह है कि अबॉरिजिनल कौन है। जो ऑस्ट्रेलिया के नेटिव ट्राइब के लोग थे, मतलब कि जो आदिवासी लोग थे, उनको अबॉरिजिनल बोला गया है। और ये सोचता है कि ये जो ब्लैक पर्सन अपीयर हुआ है सडनली, वो भी एक अबॉरिजिनल ट्राइब्समैन में से ही एक है। अब जो स्ट्रेंजर अपीयर हुआ है वो एक वाइट है, लेकिन यहाँ पर रहते हुए, बहुत सालों से रहते हुए ऑस्ट्रेलिया में उसका जो कलर कॉम्प्लेक्शन है वो डार्क हो गया है और इसीलिए वो उसे एक ट्राइबमैन समझ लेते हैं कि वो भी एक आदिवासी होगा। अब यहाँ पर जो बच्चे खेल रहे होते हैं वो स्टिक से ऐसे बिहेव कर रहे होते हैं जैसे कि वो हंट कर रहे हों। तो जो लेकिन है वो अपनी स्टिक उठाता है और जो स्ट्रेंजर है उसके सामने टारगेट करता है, ऐसे दिखाता है जैसे कि उसके पास राइफल है। और उसके जो रिगार्डिंग में जो स्ट्रेंजर अपीयर हुआ है जिसका नाम जेमी है, वो बोलता है don't shoot, I am a British object. मतलब कि यहाँ पर पता चलता है कि वो एक वाइट है लेकिन वो ब्लैक कैसे हो गया, ये चीज़ बाद में पता चलती है। अब जो सेटलर्स हैं वो इस न्यूज़ से बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हो जाते हैं क्योंकि उन्हें ऐसा लगता है जो जैमी है वो ब्लैक ही दिख रहा है, तो उन्हें ऐसा लगता है कि जो अबॉरिजिनल पीपल हैं वो अपनी लिमिट्स को क्रॉस कर रहे हैं, अपनी बाउंड्रीज़ को क्रॉस कर रहे हैं। अब यहाँ पर नया कैरेक्टर सामने आता है जिसका नाम है मिस्टर फ्रेंजर, जो कि टाउन का मिनिस्टर है और एक बॉटनिस्ट है। अब यहाँ पर वो जैमी का इंटरव्यू लेता है, उसकी स्टोरी को उतने तरीके से लिखता है जितना वो लिख सकता था। अब जो जैमी है, क्योंकि उसे अपनी लैंग्वेज सही से याद नहीं है, वो अपने बारे में ज़्यादा कुछ जानता नहीं है। इसके साथ कुछ मिस्ट्री चल रही है जो कि बाद में रिवील होती है कि उसे कुछ भी याद नहीं है या फिर वो अपनी चीज़ें भूल चुका है। तो जो जैमी है वो जब देखता है मिस्टर फ्रेंजर उसके लिए कुछ लिख रहे हैं, उसका इंटरव्यू ले रहे हैं, तो बहुत ज़्यादा फैसिनेटेड होता है ये देखकर कि उसके बारे में कुछ लिखा जा रहा है और वो चाहता है कि वो उसे पढ़े ताकि उसे भी अपनी ट्रू आइडेंटिटी जो है वो पता चल सके। लेकिन जो मिस्टर फ्रेंजर है वो उन सभी चीज़ों को जो उन्होंने लिखा होता है वो एक स्कूल हाउस में उसे लॉकर में सेव कर देते हैं, लॉक कर देते हैं। अब यहाँ पर उसकी कहानी बताई जाती है कि जैमी है वो यहाँ पर कैसे पहुँचा। तो वो पता चलता है कि सिक्सटीन ईयर्स अर्लियर जब वो थर्टीन ईयर्स का था तो वो ऑस्ट्रेलिया के शोर में, मतलब कि कोस्टल साइड एरिया में कहीं से नाव से गिर गया था, बोट से गिर गया था और नियरली डेड ही था, लेकिन उस टाइम पे उसे बचाया गया था, कुछ ग्रुप्स ने उसे बचा लिया था जो कि अबॉरिजिनल ऑस्ट्रेलियन पीपल ही थे, जो ट्राइब्समैन थे वही थे। और उसके बाद जो जैमी है वो उन्हीं के साथ रहने लग गया था और बहुत सालों तक वो वहीं पर रहा, सिक्सटीन ईयर्स तक वो उनके साथ रहा। और यहाँ का जो कलर कॉम्प्लेक्शन बताया है कि जो इसका कलर कॉम्प्लेक्शन है वो डार्क इसलिए हो गया है क्योंकि जो यहाँ पर सन है वो बहुत ज़्यादा चमकता है या फिर जो बहुत ज़्यादा गर्मी होती है। उसके जो टीथ है वो भी ब्लैक हो गए हैं क्योंकि वो वहाँ पर सिक्सटीन ईयर्स तक था तो उसने प्रॉपरली उनकी लैंग्वेज को, उनके कस्टम को सब कुछ अपना लिया है और वो अपनी लैंग्वेज को यहाँ तक भूल गया है कि वो अपनी इंग्लिश को ही भूल गया है, सही से बोल नहीं पाता है।
अब जो जैमी है वो यहाँ पर आ गया है, लेकिन उसे कोई पसंद नहीं करता है। लेकिन यहाँ पर एक फैमिली है जो उसे सपोर्ट करती है, जिसका नाम है मैकलवो फैमिली। इसमें लेकिन जो कि उनका कज़न है और उसके साथ ही जेनेट और मैग जो कि उनकी डॉटर्स हैं। हस्बैंड वाइफ का नाम है जॉक जो कि हस्बैंड है और एलन जो उनकी वाइफ है। ये पूरी फैमिली उसे सपोर्ट करती है, हालाँकि लेकिन उसे पसंद नहीं करता है। वो उसे एरिया देते हैं, रहने के लिए भी जगह देते हैं, लेकिन जो अदर सेटलर्स हैं वो इस चीज़ को लेकर खुश नहीं होते हैं कि वो एक अबॉरिजिनल पीपल को यहाँ पर रहने दे रहे हैं। और उन्हें कहीं ना कहीं डर है कि जो जैमी है वो भी उनके बच्चों के लिए अच्छा नहीं होगा और वो कभी भी अटैक कर सकता है। अब जितने भी सेटलर्स होते हैं वो हमेशा ही एक छोटी छोटी पार्टीज ऑर्गेनाइज करते हैं, जिसमें वो इस बारे में बात करते हैं कि वो रेड मारेंगे और अबॉरिजिनल ऑस्ट्रेलियंस को जो वहाँ से मार देंगे या फिर उन्हें किल कर देंगे, फिर भगा देंगे। ऐसी पार्टीज वो ऑर्गेनाइज करते रहते हैं। ये सब उनका पॉइंट ऑफ व्यू है। लेकिन यहाँ पर जो मिस्टर फ्रेंजर हैं वो जो जैमी है उसके प्रेजेंस को बहुत ज़्यादा इंजॉय करते हैं, वो बहुत ज़्यादा टाइम उसके बाद स्पेंड करते हैं, क्योंकि उन्हें लगता है कि जो जैमी है वो सिक्सटीन ईयर्स तक एबॉरिजिनल मतलब कि ब्लैक पीपल के साथ था, ऑस्ट्रेलियन जो नेटिव ट्राइब है उनके साथ था। तो उसने उनकी जो नॉलेज है, नॉलेज उनकी जो प्लांट की है, हर्ब्स की है, उन सभी नॉलेज को अपने अंदर पास कर लिया है, उसे रिस्टोर कर लिया है। और इसीलिए जो मिस्टर फ्रेंजर हैं वो उससे उनके बारे में जानना चाहते हैं, उनके पेड़ पौधों के बारे में जान, जानना चाहते हैं। अब जो जैमी है वो क्योंकि ये फैमिली उसे सपोर्ट करती है तो जैमी उनके साथ ऑलमोस्ट अ ईयर रहता है। और उसके बाद सडनली ऐसा होता है कि एक दिन दो अबॉरिजिनल पीपल आते हैं, दो अबॉरिजिनल मैन आते हैं, ब्लैक मैन आते हैं आफ्टरनून में, और वो जैमी से कुछ बात करते हैं और सडनली थोड़ी देर बाद चले जाते हैं। लेकिन ये सारी चीज़ें एक फार्म लैंड पर्सन होता है जो फार्मिंग कर रहा होता है वो देख लेता है और वो सारी स्टोरी जाके अपने अपने फॉलोअर्स को बताता है, जो सेटलर्स हैं उन्हें बताता है कि जो जैमी है उसके पास कुछ लोग मिलने आए थे और इस जैमी ने उसे कुछ मिस्टिकल स्टोन उसे वापस किया है, उन्हें दिया है। अब यहाँ पर सबको लगता है कि जो जैमी है वो भी इन पर अटैक करना चाहता है या फिर जो अबॉरिजिनल पीपल है, ब्लैक पीपल है, वो भी इन पर अटैक करने की कोई प्लानिंग कर रहे हैं। अब जो सेटलर्स हैं वो इसे हैरेस करना शुरू कर देते हैं और मैकलवो फैमिली को भी हैरेस करना शुरू कर देते हैं। वो उनके कुछ, उनके कुछ एनिमल्स को भी मार देते हैं। अब सडनली एक रात ऐसा होता है कि जो जैमी है वो किडनैप हो जाता है, उसे अदर सेटलर्स जो हैं वो किडनैप कर लेते हैं, जो वाइट मैन है वो किडनैप करते हैं और उसके सर पर एक बहुत ही बड़ा बैग सा रख देते हैं, उसे बहुत बुरी तरीके से पीटा जाता है, उसके सर को जो उसका हेड होता है उसे अंडर वाटर बहुत देर तक लॉक करके रखा जाता है। अब जब ये सब हो रहा होता है तो जो जॉक है, जो जॉक मुकलवो है, उसे पता चल जाता है। तो जब वो वहाँ पे उसे रेस्क्यू करने जाता है तो जो अटैकर्स होते हैं वो वहाँ से भाग जाते हैं और जो जॉक है वो जैमी को वापस घर पर लेकर आता है, उसे टाइटली पकड़ के रखता है, उसे काम करने की कोशिश करता है, उसे कंफर्ट देने की कोशिश करता है। अब नेक्स्ट डे ऐसा होता है जो मिस्टर फ्रेंजर है वो लिख रहे होते हैं फसलों के बारे में कि जो ऑस्ट्रेलियन फार्मिंग होती है, जो उन्होंने नॉलेज गेन करी है उसके बारे में लिखते हैं, जो कि उन्होंने जैमी से सीखा है। और उन्हें पता चलता है जो जैमी है उसे मिसेस हचिंग्स के घर पे रख दिया गया है, जो कि ओल्ड वुमेन थी, उनके घर पर शिफ्ट कर दिया गया है क्योंकि वो सेटलमेंट से थोड़ा दूर है और वहाँ पर वो सेफ रहेगा। अब जो जेनेट थी, जो उनकी डॉटर थी, वो उन, उस वुमेन के साथ बहुत ज़्यादा टाइम स्पेंड करने लगी थी, बी कीपिंग का वर्क सीखने लगी थी, उसके तरीकों को सीखने लगी थी।
अब यहाँ पर जो जैमी है वो इनके घर पर सेफ़ तो है, लेकिन उसे ये घर बिल्कुल पसंद नहीं है, वो स्पेस उसे बिल्कुल पसंद नहीं है क्योंकि उसे क्लॉस्ट्रोफोबिया है। अब यहाँ पर उसे क्लॉस्ट्रोफोबिया क्यों है ये चीज़ अब रिवील होती है। अब वो अपनी कुछ लॉन्ग टर्म मेमोरीज़ को याद करता है, जब वो छोटा बच्चा होता है, चाइल्डहुड में होता है, तब की कुछ स्टोरीज़ को याद करता है कि जो उसके फादर थे जिनका नाम वेलेट है, जो एक रैट कैचर थे, वो उसे as a treat as a slave treat किया करते थे, हमेशा उसे मारा करते थे, अब्यूजिव थे। अब एक रात जब विलेट था वो अपने घर से चला गया, जो ड्रंक करने के लिए वो वहाँ से चला गया, तो जैमी था, जो जैमी के रूम में कभी लाइट नहीं हुआ करती थी, हमेशा डार्क में ही रहता था। तो वहाँ पर एक फायर जला देता है, आग लगाने की कोशिश करता है, लेकिन जब उसके हाथ से वो आग लग जाती है तो फिर वो विंडो से कूद कर भाग जाता है। फिर वो वन बाय वन एक शिप से दूसरी शिप पे घूमता रहता है, वो घर नहीं लौटता कभी भी। ऐसे ही साल दो साल बीतते जाते हैं, वो यहाँ से वहाँ जाता रहता है और सडनली एक दिन वो ऑस्ट्रेलियन कोस्ट पे अपनी बोट से गिर जाता है और जिसके बाद से वो यहीं पर रहने लगा है। और इस चीज़ के बाद जब उसे अब चीज़ प्रेजेंट में आ जाती है और अब वो जो मिसेस हचिंग्स के घर पे रह रहा है तो वहाँ पर भी उसे वैसे ही क्लॉस्ट्रोफोबिया हो रहा है। जो जैमी है वो हमेशा ही जो लैकन है उसके लिए हमेशा ही लॉयल रहा था, लेकिन जो लैकन है वो हमेशा ही ये सोचता है कि कैसे जैमी को यहाँ से भगाया जाए, उसे यहाँ से पुश किया जाए। अब एक दिन ऐसा होता है कि जैमी है और जब उसने वो चीज़ देखी थी कि जो मिस्टर फ्रेंजर है उसके बारे में कुछ इंटरव्यू में लिख रहे हैं, तो फिर वो सोचता है कि वो उन चीज़ों को चुराएगा और वो स्कूल हाउस चला जाता है उन सभी चीज़ों को लेने के लिए, पेजेस को लेने के लिए। हालांकि वहाँ पर उसे लेसन शीट मिलती है, लेकिन वो उसे लेके सीधे फॉरेस्ट में भाग जाता है क्योंकि अब वो यहाँ पर वाइट सेटलर्स के बीच में नहीं रहना चाहता। हालांकि वो खुद वाइट है, लेकिन जो वाइट का जो बिहेवियर है उसके लिए वो उसे एज अ ब्लैक ट्रीट कर रहे हैं, तो यहाँ पर रेसिज्म दिखाया गया है। अब जब वो पेजेस को लेके भाग जाता है, लेकिन वहाँ पर सडनली रेन होने लग जाती है, जिसकी वजह से जो वाटर है उसकी वजह से जितने भी वर्ड्स लिखे गए होते हैं शीट पर वो सारे ही डिज़ोल्व हो जाते हैं और उसके हाथ में सिर्फ वाइट पेपर्स बच जाते हैं। अब कुछ सालों बाद की कहानी आगे बढ़ती है। जो लेकिन है जो स्टार्टिंग में उसे राइफल से स्टिक से शूट करने की शूट करने की धमकी दे रहा था, तो अब वो एक ओल्डर अडल्ट बन गया है और एक पॉलिटिशियन भी बन गया है। अब वो जैनेट के घर पे जाता है, वो एक कॉन्वेंट बन गई है, नन बन गई है और वो एक अच्छी बी कीपर है और रिसर्चर भी है। और वहाँ पर जाकर इसके बारे में कुछ पता चलता है कि इसने इसके कुछ लेटर्स थे जो कि किसी ने चुरा लिए थे और उसके बाद इसे उस लेटर्स को पब्लिश करवा दिया गया था, जिसके बाद जो गवर्नमेंट है उसने लेकिन से उसके रिज़ाइन के लिए बोला था और वो उसके लिए बहुत ही एम्बेरसिंग चीज़ थी। अब यहाँ पर जो जेनेट है वो बताती है उसे कि सडनली जब वो गायब हो गया था तो कुछ सालों बाद जो जैमी था ऐसा पता चला था, ऐसा र्यूमर उठा था कि जो अबोरिजिनल ऑस्ट्रेलियन मैन थे वो उनके साथ चला गया था और एक रेड में वाइट मैन की जो रेड थी, जो सेटलर्स ने एक रेड मारी थी और उसी में वो मारा गया है और उसी के साथ ये नॉवल यहाँ पर ख़त्म हो जाती है। तो मेनली इसमें थीम्स में रेसिज्म की बात करी गई है, जेंडर की बात करी गई है और जो सेटलर्स की जो आइडेंटिटी लॉस है, मतलब कि वो खुद भी डरते हैं, जो ब्लैक पीपल है उनसे डरते हैं, और यहाँ पर कम्युनिटी और इंसुलरिटी की बात की गई है। और इसी के साथ ये वीडियो यहाँ पर ख़त्म हो जाती है। I really hope कि आपको वीडियो पसंद आई होगी and if you like the video then make sure that you hit the like button and do subscribe my channel.
Videos related to English MEG, including novel, fiction, poetry and short story, must pay a visit to our channel playlist. Thank you.